चले सिधाब को ये चलते हैं दिली के मुखे मंतरी अर्विंद के जिवाल इस वक्त प्रेस कॉन्फरेंस करें क्या कुछ कह रहें आपको भी सुनवाते हैं कि कहीं किसी अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से कहीं मौत नहीं हो जानी चाहिए केंद्र सरकार हर राज्य को ऑक्सीजन का कोटा तै करती है देश भर में जितनी भी ऑक्सीजन बनती है केंदर सरकार तै करती है कि इस रज्जे को इतनी ओक्सिजन मिलेगी इस रज्जे को इतनी ओक्सिजन मिलेगी अब दिल्ली को कितनी ओक्सिजन चाहिए दिल्ली सरकार ने अपना एक estimation लगाया जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 टन oxygen की जरूरत है केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 टन तै किया हुआ था ये कोटा कल शाम को बढ़ाके 480 टन कर दिया है केंदर सरकार ने इसके लिए हम केंदर सरकार के बहुत बहुत आभारी हैं हलांकि हमें और भी और भी काफी oxygen चाहिए लेकिन केंदर सरकार ने जितना भी बढ़ाया है उसके लिए हम उनका बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं आप केंदर सरकार ये भी तैय करती है कि जो आपके कोटे की ऑक्सीजन है वो कौन सी कमपनी देगी जैसे दिल्ली में तो ऑक्सीजन बनती नहीं है दिल्ली की सारी ऑक्सीजन दिल्ली के दूसरे राजों से दिल्ली के बाहर के दूसरे राजों से आती है तो केंदर सरकार तैय करती है कि फलाने रज्जे की ये कंपनी आपको इतने किलो अक्सिजन देगी फलाने रज्जे की ये कंपनी आपको इतने किलो अक्सिजन देगी मालो राजस्थान की ये कंपनी आपको इतने किलो देगी हर्याना की ये कंपनी आपको इतनों किलो देगी तो केंद्र सरकार पुछ राज्यों की सरकारों ने उन कंपनियों से जो दिल्ली के कोटे की ऑक्सिजन आनी थी वो भीजनी रोग दी। राज्यों ने कहा कि पहले हम अपने रज्जे में इस्तिमाल करेंगे दिल्ली का कोटा भी हम इस्तिमाल करेंगे दिल्ली के जो ट्रक हैं वो जानी नहीं देंगे लेकिन मैं केंद्र सरकार का और दिल्ली हाई कोट का शुक्री आदा करना चाता हूँ पिछले दो-तीन दिन के अंदर उन्होंने हमारी बहुत मदद की है जिसकी वज़े से अब ऑक्सीजन दिल्ली पहुँचने लगी है जो जो दिक्कते आ रही थी हम लगातार पिछले दो दिन से एक-एक मिनिट टू मिनिट मैं खुद मनीश जी मैं हमारे सारे ओफिसर्ज केंद्र सरकार के लगातार संपर्क में थे पर सो रात को मुझे याद है जब जी टी बी हॉस्पिटल में वहां का ट्रक एक पडोसी रज्जे से चलना था पर वो चला नहीं जी टी बी ऑक्सीजन में आनी थी ऑक्सीजन तो एक केंद्रि मंत्री को हमने फोन किया और उन्होंने तुरंत वहां पे बात करके उस ट्रक को वहां से चुड़वाया हम लगातार संपर्क में हैं एक एक ट्रक को अस्पताल पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं हम सब लोग 24 घंटे काम कर रहे हैं सोई नहीं हैं हाई कोट और केंद्र सरकार से जो मदद हमें मिली है उसके लिए तहे दिल से हम उनका शुक्रियादा करना चाहते हैं जो कोटा हमारा बढ़ाया गया है अभी ऑक्सीजन का उसमें उडिसा से काफी ऑक्सीजन आनी है तो बढ़े हुए कोटे की ऑक्सीजन को भी दिल्ली पहुंचने में कुछ दिन लग जाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हो सके तो हवाई जाज के जरीए उडिसा के से ऑक्सीजन लाई जा सके जब हमने लॉकडाउन लगाया था मैंने आपको बोला था कि ये छे दिन का जो लॉकडाउन है ये छे दिन हम आराम नहीं करने वाले हम 24 घंटे काम करेंगे इन 6 दिनों को हम इस्तिमाल करेंगे दिली के हेल्थ इंफ्रसेक्चर को और सुद्रड करने के लिए इन 6 दिनों में दिली में जो ऑक्सीजन की कमी है उसको ठीक करने के लिए दिली में जो बेड की कमी है उसको ठीक करने के लिए और हम 24 घंटे लगे हुए हैं दिली के हेल् बाद यह बहुत बड़ी आपदा है इस आपदा में अगर हम सारे लोग हर्याना, पंजाब, तमिनाडू, गुजरात, पश्चिम, बंगाल इसमें बट गए तो भारत नहीं बचेगा इस वक्त हमें एक दूसरे की मदद करनी है, हमें भारतिय बनना है, हमें इंसान बनना है, डेश के लोग आज सभी नियूस चैनल पे देख रहे हैं कि दिल्ली में आने वाला ट्रक किसी और राज्ये ने रोक दिया, मध्यपरदेश में जाने वाला ट्रक भलाने राज्ये ने ये तो ठीक नहीं है, लोग ये नहीं चाते, देश के लोग आज ये देखना चाते हैं कि दिल्ली ने किसी दूसरे राज्ये की मदद कैसे करी, उत्तर प्रदेश ने किसी राज्ये की कैसे मदद की, हम एक साथ मिलके आपदा से लड़ना है हमें, तब ही भारत बचेगा, अ बिहार वाला गुजरात की मदद करे, हम सारे लोग अगर एक दूसरे की मदद करेंगे, तब ही तो भारत बचेगा, और अगर इतनी मुश्किल घड़ी में भी हम सारे एक दूसरे से लड़ने लग गए तो, अगर भारत राज्यों में बट गया इस समय, तो फिर भारत को सारी सरकारों से अपील है कि आईए, मिलके एक हो के लड़ते हैं, अगर हम मिलके लड़े एक मुठी बनेगी, हमारे सारे संसाधन मिलके एक सात्स इस्तिमाल होंगे, हमारी ताकत बढ़ेगी, हमारी शक्ती बढ़ेगी, और अगर हम बट गए तो फिर कोई हमें हमें नहीं मेरे से जो बन पड़ेगा मेरे हाथ में जो होगा आप मुझसे मांगिये मैं दूंगा पूरे देश की मदल करेंगे अगर दिल्ली में हमारे पास ऑक्सीजन जरूरत से ज़्यादा होगी तो हम दूसरे राज्यों को ऑक्सीजन देंगे अगर हमारे पास किसी दवाई की ज़्यादा मात्रा होगी तो वो भी हम दूसरे राज्ये के साथ बाटेंगे और जब दिल्ली में करोना कम होगा और किसी दूसरे राज्ये में डॉक्टर्स की जरूरत होई हम आ डॉक्टर्स भी भेजएंगे हम सभी भारतवासी हैं हम अपने देशवासियों की मदद करेंगे सभी रज्जों की मदद करेंगे क्योंकि ये बिमारी कोई बौर्डर देखके नहीं फैलती मैं उमीद करता हूँ कि इसी भावना के साथ हम सभी मिलके एक साथ सारी सरकारें केंद्र सरकार सारी रज्य सरकारे हम मिलके काम करेंगे एक भारत बनके काम करेंगे करोना को हराने के लिए हमें पूरी दुनिया के सामने दिखा देना है कि विश्व में सबसे जादा कोविड केसे भारत में होने के बावजूद कैसे भारत के लोगों ने, यहां की सरकारों ने मिलके कैसे इस आपदा से लड़ाई की, कैसे हमने सारा प्रबंदन किया भारत के लोग दुनिया को दिखा देंगे कि कैसे एक साथ मिलके इस खतरनाक बिमारी को हमने हराया जैहिन तो आप सुन रहे थे दिली के मुखे मंतरी अर्विन के जिवाल को, जिन्नों ने यह कहा कि मुझसे जो बन पड़ेगा, जो कुछ भी मेरे हाथ में है मैं वो मदद दिली वासियों को करूँगा, आप मेरे पास आएं, मुझे भी तकलीफ बताएं लेकिन साथ ही इस मुश्किल वक्त में हम सब को साथ मिलकर लड़ना होगा, तब ही हम देश को बचा पाएंगे दिली के कई एस्पतालों में ऑक्सेशन की कमी है, इस बात का जिक्र किया, मुखे मंतरी अर्विन के जिवाल ने बेड और वेक्सिन की भी डिमांड बड़ी है, क्योंकि लगातार जो संकुमित मरीज है, वो भी सामने आ रहे हैं तो देखें, एक और बड़े ख़बर आपको बजा देते हैं, बीजेपी सांसत गौतम गंभीर का के जिवाल पर बड़ा हमला एक साल तक दिली के सीम ने कोई तयारी नहीं कि ये गंभीर क्योर से कहा गया स्वासे सेवा ठीक करनी के जगा विग्यापन में पैसे खर्च किये, सीम के जिवाल ने 600 करोड रुपाए विग्यापन में बहा दिये, ये आरोग गौतम गंभीर नेर्विन के जिवाल पर लगाया है इतना पैसा अस्पताल में खर्च करते तो ऐसी नौबत ही नहीं आती, गौतम गंभीर ने ये भी कहा है, साफ़तोर पर निशाना साथ दिया है, विजेपी सांसल गौतम गंभीर का के जिवाल पर बड़ा हमला सामया है एक साल मिला था, सीन साथ को त्यारी करने के लिए, एक साल में कुछ भी नहीं किया, फिर से आप हम एक ही चीज रिपीट करते जाएंगे, कि एक साल में अगर कोई 600 करोड अपने उपर लगा सकता है, तो इससे ये पता चलता है कि कितना सेल्फ अपसेस्ट आदमी है, ये 600 क पर रुपे में अगर आपने COVID-Center खोला होता, या फिर आपने ICU बेट्स बनाया होता है, या आपने वेंटिलेटर लिया होते, उससे बहला होता दिल्ली की जनता का ही है, जो आपके जो आड आते हैं, उससे बहला होता, और आप सेंटर को देखो, सेंटर ने सप्लाय औक्सि के बाद ही खुला था, तो मुख्यमंत्री जी को भी कुछ करना चाहिए, सिरफ आके बड़े-बड़े वायदे कि हमारे इतने बैट्स अवेलेबल हैं, पांच हजार बैट्स अवेलेबल हैं, तेट्स बैट्स अवेलेबल हैं, आप तो खुद ग्राउंड पे हैं, आपको अवेलेबल हैं, कहीं आई-सिव बैट्स, कहीं पे बी कुछ अवेलेबल नहीं हैं, एक और बड़ी खबर आपको बता दे, दिली की डीजी व अस्पताल के बाहर आवेवस्था देखने को मिल रही है, अस्पताल में मरीजों को भरती नहीं किया जा रहा है, और कल एक शक्स ने एलाज नहीं मिलने से दम भी तोड़ दिया था, इस वक्त हम दिली के दिन द्याल उपाधाय अस्पताल के बाहर मौजूद हैं, और कल जिस तरह से हमने आपको रिपोर्ट दिखाई थी कि एक बजूद में यहां दम तोड़ दिया था, वहीं आज की तस्वीर देखिए आज की तस्वीर देखिए कि दिखे दो मरीज यहां तरप रहा है, सांस लेने की दिक्कत है, क्या कहरें यहां? उठाईए इनको उठाईए, यह यह तस्वीर है, और देखिए यहां लिखा हुआ है गेट के बाहर, तस्वीर दिखाना चाहेंगे, कि गेट के बाहर, गेट के पाहर इमेजनसी फॉर कोबिट परसेंट अनली, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं जाने दिया जाए था, लेकिन जब हम यहां पहुँचे हैं, उसके बाद यहां इंट्री दी जा रही है, यह जी हिंदुस्तान की ख़बर का असर है, इनको एडमीर किरिपा कर आईए आप, जान चली जाएगी, तो फिर कुछ नहीं है, तो यह लगतार हालात जो हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं, और देखिए एक के बाद यहां पहुँच रहा है, जिनकी हालत काफी गंभीर नजर आ रही है, कौभऐसं इसी तरह की इस्तिती है, वो असक्esis के बाहर नजर आ रही हैं, देखिए जब मीडिया यहां नहीं पहुँचते हैं, तब इंट्री जो है वो नहीं दी जाती है, ल यह होता है खबर का असर जी इंदुस्तान की खबर का असर और देखिए अभी एक बंदा यहां तरप रहा था और जब हम यहां पहुंचे हैं तो उसके बाद अंदर अस्पताल के अंदर जो है उसको जाने की इजाज़त दी गई है तो ऐसे में सबसे बारा सवाल है कि इस तर लोगो लेगे एंदर एसा क्यूंग जब हम पहुंस्ते हैं कल भी हमने देखा जब में पहुंस्तान जो है वह मरीजों के हक में जो है आब आज उठाता रहेगा और जो अस्पताल स्वाया हुआ है उसको जगाने का काम करेगा और दिखिए इस इसी तरह की इस्तिती जो है वो लगातार लगातार देखने को मिल रही है और कैन परसर नरिंद के साथ सुमित कुमार जी मीडिया दिल्ली चले सीधर उकरते हैं सुमित हमारे सयोगी लगातार बने हुए आपकी ही रिपोर्ट अभी हमने दर्शकों को दिखाए कि कैसे जब जी हिंदुस्तान का कैमरा वहाँ पर पहुंचता है आप वहाँ पर पहुंचते हैं तो फिर हरकत में अस्पताल के जो प्रिशासन है वो आ जाता है लेकिन ये भी तो सवाल है ना क्या मरीज की जिन्दगी आ रही थी देखिए यहाँ अभी हमने से बात किया है उसके बादольше राजे कुली से उसके बाद दर राजे मरीज को यहां बाहर बहेजा था और जो दोन्हों मरीज तरप रहते उनको अंदर कैजवली ास मतूंद चलने चलन रहते उनकर अदर दिक्कतल क्ति बिल्कुल देखें लेकिन आप मैं आपको बता दूँ कि दो जो मरीज यहां तरप आप थे उनको अंदर कैजविल्टी में एड्मिट कर दिया गया है डॉक्टर राजेस कोली समने बात की उसके बास संग्या लिया लेकिन अभी भी इस्तीती देखिए अभी इस्तीती समली नहीं है क्योंकि यहां बैट्स नहीं है और देखिए एम्बूलेंस में भी एक मरीज है जिसक मदद हो सके उनकी आप जरूर करिए इस बीच हितेन भी हमारे साथ सुमिट जुड़ गए हैं हितेन का हम रुक कर लेते हैं हितेन सुमित जो हालात दिखा रहे हैं और सुमित की समवेदन शीलता की वज़े से जो उनकी कोशिश थी उसकी वज़े से एक मरीज की आज जान ब पता लो का यह जी टीवी ऑस्पीटल में देखे चार गंटे से मैं यह खड़ा हुआ हो चार गंटे से ना कोई डॉक्टर है ना कुछ है इस कमरे के अंदर पेसेंट्स के साथ ही डेट बोडी भी जोए कोवीड की पड़ी हुए या लोग घंटों से लाइन में लगे हुए अंदर एंट्री में दी जा रही है लोगों से बात करते हैं कितने इंट्री में हो गया आप आपर दोक्टर ही नहीं यह कह दिया गया है लोग यहां पर बाहर अपने मरीजों के साथ बैटे हुए इंतजार कर रहें कि कब डॉक्टर आगा चार गंटे हो गए दूसरी तरफ देखे यहां राइट में देखे यह एंबूलेंस की भी लंबी कतार जो लग चुकी है एंबूलेंस से भी पेसेंट्स आ रहें लेकिन यह लिए नहीं जा रहें तुकि कहरें कि ना अंदर ऑक्सिज देखे बोडी और मरीज साहत में रखे इस तरहिए यह तस्वीरें है यह तसीर है कि आदमी मर रहा है तो उसे उठाकर मौंजुरी में रखने वाला भी कोई भी है यहां पर जो भी अस्पाल में लोग पहुंच रहे हैं वह संता हालत में ही लोग तो ब्तारय राम भरो से च लेकिन डॉक्तर जो है कि वह उठकर अपने कमरे से यहां इमर्जंसी वाड के पास आने के लिए तैयार निन हो रहा है अब उसका जवाब कौन देगा क्या मुख्यमंत्री अर्विन के जिरिवाल देंगे क्योंकि वह तो लगादार अपना हाथ जारते हुए कि हमारे पास यह सब कम्या है अब हमने केंद्र से अपील की है केंद्र सरकात देख ले क्या कर सकती है लेकिन ये स्तिती आने क्यूं दी छे कहतें लोटेंगे आपके पास, क्योंकि बेहद विचलित कर देने वाली ये तस्वीरे हैं, सुमित भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, सुमित आपके वहाँ पर कोई परिजन मौजूद हो, क्या भी इस्तिती है, क्या परिशानिया लोगों को आ रही है और क्या समाध कि कल दस बेट्स खाली थे, लेकिन आज जब हमने से बात की, तो बेट्स पूरी तरह से फूल हो गया है, इसलिए आप देख सकते हैं कि एम्बुलेंस, कई एम्बुलेंस यहां पहुची है, और यहां सीधे डॉक्टर स्वाती आई थी अंदर से, उन्हें ने सीधे साफ कह कि अपास बेट्स नहीं है, इसलिए हम अडमिट नहीं कर सकते हैं, उनके लड़के हैं, जो मरीज एं अंदर क्या स्ट्रिटस है अदि विनकर रहे है, तो बात वजए का आया है अभी बगा दिया कि टेस्टिंग नहीं होगी, अंदर बढ़ा हुआ है, क्या पौची थी थि पिल्कुल सुम्हें देखें ये वाकरी मरीजों का जब दर्ड सुनते हैं तो दिल पसीच जाता है और मन में यही सवाल उठ रहा है कि मुखे मंत्री अर्विन केजरिवाल जो कुछ दिर पहले प्रेस कांफरेंस करिये कह रहे थे कि मैं हूँ यहाँ पर कोई परिशानी हो तो करता है कि अगर आपको कोई ज़रूरी काम ना हो तो आप अपने घरों में ही रहे अपने सुरक्षा खुद करें एक शोड़ से ब्रेक के लिए आप रुक रहें जल्ला हो जेंगे